उच्छारी कर उठे हुए बंदे की तरह से शुरू से आप अपना पिछले पच्छी साल से आपका यह रवएज्चा आहना यह कर दूँगा, मैं तुम्हें जेल में डालूंगा, मैं तुम्हें नहीं चोड़ूँगा, मैं नवास श्रीफ के कमरे से एर किडिशन उतार अब तुम जेल में हो, मेरा तो कभी धियान भी नहीं किया तुमारे एर करेशन लेते हैं, तुमने एक की विए दो लगवालों मुझे कोई तरह आज नहीं। मैं इस तरह का बंदा नहीं हूँ, कि मैं दिल में इस तरह की कीना रखूँ या अधावत रखूँ या मैं को बदला या इंतकाम की सियासत करूँ। नवाज शरीफ ने बानी पीटी आई को रोटा हुआ बच्छा करा दे दिया, मुझे जेल में डालकर इसी हटाने का कहा गया, मेरा ध्यान इस तरह नहीं गया, बानी पीटी आई से इंतकाम लेने का सोचा तक नहीं, कोई घर्ज नहीं उन्हें जेल में अब कौन सी सहूलिय सदर नून लीग की मरे में पार्लिमानी पार्टी के अरकान से गुफ्तको कहा, बानी पीटी आई से मदद मांगने नहीं गया था, कहा आएं मिल कर काम करें, मुलक के साथ किसने क्या किया, इसकी तहकिकात जरूरी हैं, काम मावाज ना करे, कान क्या कर गया, सदर नून को खुदा हाफिस कहा, ये दुबारा ले आए, आते की की किमत में कमिंका क्रेडिट वजीर आला पंजाब को दिया, आवाम को सस्ती बिजली फराहम करने के हिदायत की, कहा, शहबास उलीफ और मरियम नवास इसी महनत से काम करेंगे तो मुलक बहरानों से निकल जाएगा, वजीर आला पंजाब और सदर नूमली चार रोसे मरी में माजूद हैं, क्याम के दौरान सियासी बैठके लगी, आज छांगला गली का रुख कर लिया। पाकिस्तान से एक हजार तुलबा को जरात की जुदी तर्बियत के लिए सरकारी खट्च पर चीन भेजने का फैसला, चीन में पाकिस्तानी सफीर और मुतलिका हुकाम को मुनसुबे को हत्मी शकल देने की हिदायत, वजीर आजम को बेस के मुक्तलिफ हिसों और पाकिस्तान पाकिस्तान और शांची की माबेंच जरात तवनाई और कानकुनी के शुबों में तावुनते हैं, वजीर आसम शेहबाज शरीफ से शीयान में सुबा शांची के पार्टी सरबराज जाओ एधाखी मुलाकात, वजीर आसम बोले पाकिस्तान और चीन दो अहनी भाई हैं, ज आरा कोटा वोर्यर म्यूजियम का दोरा किया, चीनी सादर ने वजीर आसम को अबाई शेहर के म्यूजियम को देखने की दावत दी, शेहबाज शरीफ रे कहा, अजीम कौमे चीन की तरहां अपने तारीफी विर्से की हिपास्त करती हैं, दो सो बर्स कबल मसीख के चीनी कार प्राइटी तहरीक इनसाफ और जे-ई-उ-ई-ई-एक पेच पर आने लगी, साबक हरीफ हकुमत मखालिफ इतहात के खरीब पहांच गए, मामलात आगे बढ़ने लगे, मौलाना फज्दोर रह्मान के तहफ़जात बानी पी-टी-आई तक पहँचा दिये गए, जरा के मता बानी पी-टी-आई ने तहफ़जात दूर करने की यقین दिहानी भी करा दी, बानी तहरीक इनसाफ का पेगाम भी मौलाना फज्दोर रह्मान तक पहुचा दिया गया, पी-टी-आई को बानी की जानिक मामला तैग करने के लिए, तीन और अपनी कमेटी बनाने का टास्क मि अगले हफ़ते मौलाना की रहाशचगा पर मुलाकात तैए। मुझा करना चाहते हैं तो हमारा मेंडेट वापिस करें रहनमाओं और कारकुनों को रहा किया जाए। अपोजिशन लीडर ने बात चीत के लिए बन्यादी शरायत बता दी। गुझा वाला में मीडिया से गुफटगू में अमर आयू बोले फार्म 47 वाले वजिर आसम या उनकी टीम से क्या बात करें वो शकस्त खुर्दा हैं इस्सम्बली में हम से आँखें नहीं मिला सकतें मज़ीद कहा हम पर कतल देशित गर्दी एकवा के भी मुकदमा दर्ज हैं ये खुद और इनका खांदान भुगट चुके कल फिर भुगतेंगे टी ट्वन्टी वर्ल्ल कप में एक और बड़ा अपसेट अफगानिस्ता ने न्यूजीलेंड को 84 रंस से हरा दिया अफगान टीम ने पहले खेलते वे 160 रंस का हदफ दिया कीवीज हदफ के ताकुब में 75 रंस पर धेर हो गए बंगला देश ने शिर्लंका को दो विक्टो सहरा दिया आज जुनूबी अफरीका और निदरलेंड साड़े साथ बजे आमने सामने राद दस बजे आस्ट्रेलिया और इंगलेंड की टीमें मद्दे मुकाबल आएंगी पाकिस्तान की तारीक का पहला पंजाब लाइव स्टॉक कार्ड और पहली फार्मर रहनुमाई एप का इज्रा मजीर आला मरियम नवास ने पंजाब लाइव स्टॉक कार्ड प्रोचेक्ट की मनसूरी दे दी मुवेशियों की खरा के लिए धाई लाइव स्टॉक कार्ड के जरिये कर्स दिये जाएंगे मरियम नवास की जनुबी पंजाब में टेरी फार्मिंग के लिए स्कीम तयार करने के हिदायत कहा पंजाब के लाइव स्टॉक फार्मर्स को माशिय खुदमुफ़ारी की रह पर गामज़र करना चाहते हैं जरताज गुल कामी इसम्बली में सुनने इतहाद कांसल की पारलिमानी लीडर नामसाद बानी पीटी आई ने मनसूरी दे दी जराय के मताबिक सहाफ़ादा महबूब सल्तान, जैन कुरेशे और एहमद चठा के नाम भी तजवीज किये गए थे पीट को सुननी इतहाद कांसल के सरबराथ स्पीकर कामी इसम्बली को आगाह करेंगे सहाफ़ती तन्जीमों के तहफुजात, नजर अन्दास, गवरनर बेरूने मुलक, काई मकाम गवरनर, मलिक मुहमद एहमद कान ने हतक इजजद बिल पर दस्थखत कर दिये सलीम हैदर ने बिल पर दस्थखत से मुतालिक तहफुजात का इज़ार किया था उदर हते के इज़त का कानून लाहॉर हाई कोट में चालेंज कर दिया गया अदालत से कानून को खल दम करार देने के स्थदा दर्खवास के हत्मी फैसले तक कानून पर अमल दरामल रोकने की अपील मतन में लिखा कानून आइन और कावनिन के मनाफी है सदर लाहॉर प्रेस कलब अर्शद अनसारी कहते हैं पंजाब हकुमत ने हड़ धर्मी का मजाहरा किया बिल पर पीपल्स पार्टी मुस्लिम ली गनून से मिली हुई है सहाफी बरादरी कानून के खिलाव फर पूर इहतजाज करेगी सहाफियों से मतालिक हत के इसद बिल पर पीपल्स पार्टी को तश्वीश है हम सहाफियों के साथ खड़े हैं पीपी रहनमाज शासिया मरी कहती है कि बिल पंजाब हकुमत की जरूरत है तो सब के साथ मुशावरत होना चाहिए थी बिलावल फुटो जर्दारी पीटियाई दोर में सालिवाना बिल के खिलाफ सहाफियों के साथ खड़े रहे सिन के सीनियर वजीर शर्जेली नामेमन की जिर सदारत महिक्मा एक्साइज और टेक्सेशन का इजरास टेक्स निजाम को ऑनलाइन करने और वन लिंक से मुनसलिक करने का फैसला प्लाटीनम केटेगरी में 10, गोल्ड में 11 और सिल्वर में 10 प्रीमियर नंबर्स के इजरा का फैसला सीनियर वजीर की जानिब से प्रॉपर्टी प्रोफेशनल और दीगर टेक्स अहदाफ मकमल करने के हिदायात बेहतर कारकड़गी ना दिखाने पर महिक्मा एक्साइज के 82 अफसरान को नोटिसेज